Hello and welcome to Trained Mind Scientifically. Pregnancy एक बहुत ही अमेजिंग प्रोसेस होता है। ये प्रोसेस स्पर्म और ओवम से स्टार्ट होता है। स्पर्म्स माइक्रोस्कोपिक हेप्लॉइड सेल्स होते हैं, इनको मेल gamete भी कहा जाता है। ये टेस्टिस के अंदर प्रोड्यूस होते हैं और दूसरे फ्लूइड्स के साथ मिक्स होकर सेमन बनाते हैं। फिर ये सेमन उस वक्त जिस्म से बाहर निकलती है जब आप इजाकुलेट करते हैं। ओवम भी स्पर्म की तरह ही हेप्लॉइड सेल्स होते हैं, इनको female gamete कहा जाता है। ये ओवरीज के अंदर प्रोड्यूस होते हैं। ओवरी अमूमन एक ओवम हर माह ओव्यूलेशन के वक्त रिलीज़ करती है। जैसा कि हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि मेंस्ट्रुअल साइकिल में जब ओवरी ओवम रिलीज़ करती है तो साथ ही साथ यूटेरस की इनर लाइनिंग भी थिक होना शुरू हो जाती है और ख़ुद को प्रेगनेंसी के लिए तैयार करती है। हर माह एक मैच्योर ओवम ओवरी से रिलीज़ होता है। इस प्रोसेस को ओव्यूलेशन कहा जाता है। फिर ये ओवम फेलोपियन ट्यूब से होता हुआ यूटेरस की तरफ जाता है। ओवम को ये सफ़र तय करने में 12 से 24 घंटे लग जाते हैं। ओव्यूलेशन से कुछ टाइम पहले या कुछ टाइम बाद अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स हो तो सेमन औरत की वेजाइना में दाखिल होती है और सेमन में मौजूद स्पर्म ओवम की तलाश में सर्विक्स, यूटेरस और फेलोपियन ट्यूब में दाखिल हो जाते हैं। औरत के जिस्म में स्पर्म छः दिन तक ओवम के इंतज़ार में ज़िंदा रह सकते हैं। सेमन के अंदर मिलियंस की तादाद में स्पर्म मौजूद होते हैं, लेकिन सिर्फ एक स्पर्म ही ओवम के साथ मिलता है, जिसके नतीजे में प्रेगनेंसी का आगाज़ हो जाता है। स्पर्म और ओवम के एक दूसरे के साथ फ्यूज़ हो जाने को fertilization कहा जाता है। फ्यूजन के बाद ओवम डिप्लॉइड होकर जाइगोट में तब्दील हो जाता है। अब ये single zygote cell division, differentiation और डेवलपमेंट के प्रोसेस से गुजरकर एक मुकम्मल इंसान में तब्दील हो जाता है। Fertilization के 24 घंटे के बाद डिवीजन्स का आगाज़ हो जाता है। इस स्टेज को क्लीवेज स्टेज भी कहा जाता है। इस वक्त जाइगोट एक सेल में से 16 सेल्स में कन्वर्ट हो जाता है और हम इस स्ट्रक्चर को ब्लास्टोमियर कहते हैं।
Fertilization के तीन दिन बाद कंटिन्यूअस डिवीजन्स की वजह से ब्लास्टोमियर एक बेरी शेप्ड स्ट्रक्चर में तब्दील हो जाता है, जिसको मारूला कहा जाता है। यहाँ पर क्लीवेज स्टेज भी मुकम्मल हो जाती है। जैसा कि मारूला एक सॉलिड मास ऑफ सेल्स की स्टेट में नहीं रह सकता, इसलिए अब यहाँ पर एक फ्लूइड फिल्ड कैविटी बन जाती है और इस स्ट्रक्चर को ब्लास्टोसिस्ट कहा जाता है। ब्लास्टोसिस्ट के अराउंड लार्ज सेल्स का आउटर लेयर होता है, जिसको ट्रोफोब्लास्ट सेल्स कहा जाता है, जबकि ब्लास्टोसिस्ट के अंदर छोटे सेल्स का एक क्लस्टर होता है, जिसको इनर सेल मास कहा जाता है। इनर सेल मास से ह्यूमन एम्ब्रायो बनता है, जबकि ट्रोफोब्लास्ट सेल्स प्लेसेंटा और ब्लड वेसल्स बनाते हैं। प्लेसेंटा और ब्लड वेसल्स डेवलपिंग एम्ब्रायो के लिए गिज़ा की फराहमी को मुमकिन बनाते हैं। यहाँ पे एक बात जहन में रखने की है कि डिवीजन्स के साथ साथ जाइगोट, फिर मारूला और ब्लास्टूला यूटेरस की तरफ मूव भी करते रहते हैं। जैसे ही ब्लास्टोसिस्ट यूटेरस में दाखिल होता है तो ये ब्लास्टोसिस्ट वहाँ पे कुछ दिन फ्लोट करता रहता है और साथ ही यूटेरस में मौजूद ग़िज़ाई अज्जा जैसा कि विटामिन्स और ग्लाइकोप्रोटीन्स को एब्जॉर्ब भी करता है। लेकिन जैसा कि ब्लास्टोसिस्ट को परमानेंट न्यूट्रिशनल सपोर्ट की ज़रूरत होती है, इसलिए वो एंडोमेट्रियम टिश्यू के साथ बाइंड हो जाता है। इस स्टेज को इम्प्लांटेशन स्टेज कहा जाता है। ब्लास्टोसिस्ट को एंडोमेट्रियम के साथ बाइंड होने के लिए प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन की ज़रूरत होती है। कार्पस ल्यूटियम जो कि रप्चर्ड फोलिकल होता है, वो इन दोनों हार्मोन्स को प्रोड्यूस करता है। कार्पस ल्यूटियम को हमने अपने पिछले लेक्चर मेंस्ट्रुअल साइकिल में डिटेल में पढ़ा था। फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग आप उस लेक्चर को ज़रूर देखें। इम्प्लांटेशन होने के बाद अगर ब्लड में प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन की लेवल ड्रॉप हो जाए तो एम्ब्रायो के साथ साथ एंडोमेट्रियम टिश्यू ब्रेक ऑफ होकर वेजाइना से बाहर निकल जाते हैं। इसलिए इन दोनों हार्मोन्स की लेवल को बरकरार रखना बेहद ज़रूरी होता है। इम्प्लांटेशन के बाद ह्यूमन एम्ब्रायो के ट्रोफोब्लास्ट सेल्स एक हार्मोन रिलीज़ करते हैं, जिसको ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन हार्मोन या इन शॉर्ट HCG कहा जाता है। ये HCG कार्पस ल्यूटियम को आगाह करता है कि प्रेगनेंसी हो चुकी है और आप प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन की सिक्रेशन को जारी रखें, जिसके नतीजे में कार्पस ल्यूटियम मुसलसल तीन माह तक प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन को सीक्रेट करता रहता है। कार्पस ल्यूटियम के जी डिजनरेट होने के बाद अब प्लेसेंटा वही सेम हार्मोन gestation period मुकम्मल होने तक प्रोड्यूस करता रहता है। प्रेगनेंसी में प्लेसेंटा का बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल होता है। प्लेसेंटा एक टिश्यू होता है जो कि ह्यूमन एम्ब्रायो के ट्रोफोब्लास्ट सेल्स और एंडोमेट्रियम टिश्यू से मिलकर बनता है। मदर के ब्लड में मौजूद गिज़ा और ऑक्सीजन प्लेसेंटा के थ्रू एम्ब्रायो तक पहुंचती है और एम्ब्रायो के मेटाबॉलिक वेस्ट भी इसी प्लेसेंटा के थ्रू मदर के ब्लड में शामिल होते हैं। प्लेसेंटा और एम्ब्रायो के दरमियान एक रोप लाइक स्ट्रक्चर डेवलप होता है। इस स्ट्रक्चर को अम्बिलिकल कॉर्ड कहा जाता है। अम्बिलिकल कॉर्ड में ब्लड वेसल्स मौजूद होती हैं, जिसके थ्रू एम्ब्रायो और प्लेसेंटा के दरमियान मटीरियल की एक्सचेंज होती है। अब एम्ब्रायो डेवलपमेंट की स्टेजेस से गुजरता है और सेल डिफ्रेंसिएशन की मदद से मुख्तलिफ आर्गन्स बनना शुरू हो जाते हैं। इस पॉइंट पर एमनियोटिक सेक, प्लेसेंटा और एम्ब्रायो को ऑफिशियली फीटस का नाम दिया जाता है। एम्ब्रायो की डेवलपमेंट की वजह से यूटेरस की साइज़ बढ़ जाती है। प्लेसेंटा एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन के साथ मज़ीद दो हार्मोन्स रिलीज़ करता है, जिनमें रिलैक्सिन और ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजिन शामिल हैं। रिलैक्सिन मदर के जॉइंट्स और लिगामेंट्स को लूज़ करके इनको फ्लेक्सिबल बनाता है, जबकि human placental lactogen hormone foetus की ग्रोथ, ब्रेस्ट में मिल्क प्रोडक्शन और ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ाता है ताकि ये ग्लूकोज ग्रोइंग फीटस को मिल सके। प्रेगनेंसी का अमल fertilization के बाद 36 टू 40 वीक्स में मुकम्मल हो जाता है। अब प्लेसेंटा प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन सीक्रेट करना स्टॉप करता है, जबकि एस्ट्रोजन की सीक्रेशन जारी रहती है। लो लेवल ऑफ प्रोजेस्ट्रोन और हाई लेवल ऑफ एस्ट्रोजन की वजह से यूटेरस के मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू हो जाते हैं। नियर बर्थ टाइम बेबी के special cells oxytocin hormone release करते हैं। ये ऑक्सीटोसिन प्लेसेंटा के रिसेप्टर से बाइंड हो जाते हैं, जिसकी वजह से प्लेसेंटा प्रोस्टाग्लैंडिन हार्मोन को सीक्रेट करता है। अब दोनों हार्मोन्स यूटेरस के मसल्स में स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन प्रोड्यूस करते हैं।
स्ट्रॉन्ग कंट्रक्शन की वजह से औरत को शदीद पेन होता है और इस स्टेज को लेबर पेन कहा जाता है। मुसलसल कंट्रक्शन की वजह से यूटेरस डायलेट होता है और मदर में बेबी को पुश करने की अर्ज पैदा होती है। मदर के पुश करने पर फाइनली न्यू बॉर्न बेबी जिस्म से बाहर आ जाता है। बेबी के बाहर आने के बाद प्लेसेंटा अभी भी मदर के यूटेरस में ही मौजूद होता है। यूटेरस के मसल्स फर्दर कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और प्लेसेंटा को पुश करके जिस्म से बाहर निकाल देते हैं। पैदाइश के बाद न्यू बॉर्न ब्रेस्ट फीडिंग करता है और इस स्टेज को lactation स्टेज कहा जाता है। ब्रेस्ट फीडिंग को समझने के लिए हमें सबसे पहले ब्रेस्ट के स्ट्रक्चर को समझना होगा। ब्रेस्ट टिश्यू बलूगत के टाइम पर डेवलप होते हैं और ये एडिपोज टिश्यू, ग्लैंडुलर टिश्यू और लैक्टिफेरस डक्ट्स पर मुश्तमिल होते हैं। ग्लैंडुलर टिश्यू बहुत सारे एल्वियोलाई पर मुश्तमिल होते हैं। ये alveolus actually modified sweat gland होते हैं जो कि मिल्क प्रोडक्शन का काम करते हैं। एल्वियोलस के अराउंड मायो एपिथेलियल सेल्स मौजूद होते हैं जो कि एल्वियोलस को स्क्वीज़ करके मिल्क को लैक्टिफेरस डक्ट में पुश करते हैं और ये मिल्क निपल के थ्रू बाहर आके बेबी के माउथ में दाखिल हो जाता है। प्रेगनेंसी के दौरान प्लेसेंटा ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजिन और प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन रिलीज़ करता है, जबकि anterior pituitary prolactin hormone release करती है। ये तीनों हार्मोन्स ग्लैंडुलर टिश्यूज़ की प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करते हैं और ग्लैंडुलर सेल्स को मिल्क प्रोडक्शन के लिए तैयार करते हैं। प्रोलैक्टिन हार्मोन मिल्क को ब्रेस्ट से खारिज करने का भी काम करता है, लेकिन यहाँ पे प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन इस अमल को प्रिवेंट करता है, यानी during mid pregnancy breast milk produce कर सकते हैं लेकिन इसको रिलीज़ नहीं करते हैं। जैसा कि पैदाइश के बाद प्लेसेंटा भी खारिज हो जाता है और प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन की प्रोडक्शन बंद हो जाती है, जिसके नतीजे में आफ्टर बर्थ ब्रेस्ट से मिल्क की फ्लो शुरू हो जाती है। फाइनली थैंक्स फॉर वाचिंग। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।